नमस्कार दोस्तों, teachersin में आपका स्वागत है। आज हम डिस्कस करेंगे पंजाब यूनिवर्सिटी, जो एक central plus state government funding university है। कोई कोई इसको स्टेट गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी बोलता है, कोई कोई इसको सेंट्रल गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी बोलता है, मगर इसको दोनों तरफ से पैसा मिलता है, तो इसलिए हम इसको सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी बोलेंगे। यहाँ एमफिल PhD admission का Notification ऑलरेडी आ चुका है। बहुत सारे सब्जेक्ट आप यहाँ देख सकते हो। पीएचडी में कम से कम 700 से भी ज़्यादा सीट्स है 72 डिपार्टमेंट्स में। ठीक इसी प्रकार एमफिल में भी आपको 112 से भी ज़्यादा सीट्स मिल जाएगा 12 डिपार्टमेंट में, और यहाँ आपको फेलोशिप भी मिल जाएगा। तो चलिए चलते हैं उसका ऑफिशियल वेबसाइट में और वहाँ जाकर हम इसको डिटेल्स में डिस्कस करते हैं। शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि हम यहाँ teaching related studies, competitive exams and jobs के बारे में डिस्कस करते हैं। तो जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लीजिए। फ्यूचर में जो भी Notification आएगा आपको सबसे पहले मिल जाएगा। तो ये है पंजाब यूनिवर्सिटी का ऑफिशियल वेबसाइट। मैं इसको थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ। तो यहाँ देखिए, ये एक मेंशन किया गया है news and updates, read more news. तो हम इसी के ऊपर क्लिक कर लेते हैं। तो ये आप देख सकते हो, ये है बहुत सारे न्यूज यहाँ मेंशन किया गया है। तो ये जो न्यूज आया था ये 28 तारीख को आया है और यहाँ देखिए मेंशन किया गया है PU MPhil and PhD entrance test 2021। तो हम इसी के ऊपर क्लिक कर लेते हैं मोर पर। तो यह है इसका Notification और इसका जो डिटेल्ड Notification देखने के लिए यहाँ देखिए एक लिंक दिया गया है जो इसका प्रोस्पेक्टस है, PhD admission prospectus. तो हम इसी के ऊपर क्लिक करते हैं। यहाँ फिर से देखिए सारे के सारे इन्फॉर्मेशन आप चाहो तो अलग अलग तरह से आप देख सकते हो, जैसे कि इंपॉर्टेंट डेट्स। मैं इसको थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ। देखिए important dates, online registration, log in, prospectus यहाँ मेंशन किया गया है। तो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन के लिए आपको यहाँ क्लिक करना पड़ेगा। इसके बाद आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है आप यहाँ से फिलअप कर सकते हो। ठीक है, नीचे देखिए मेंशन किया गया है प्रोस्पेक्टस। आप चाहो तो प्रोस्पेक्टस यहाँ से भी डाउनलोड करके देख सकते हो और पूरा ऊपर मेंशन किया गया है इंपॉर्टेंट डेट्स। तो हम डायरेक्ट सारे के सारे जो चीज़ है ये प्रोस्पेक्टस में देख लेते हैं। तो हम प्रोस्पेक्टस को डाउनलोड कर लेंगे। तो ये है इसका प्रोस्पेक्टस। मैं इसको थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ। तो देखिए ये मेंशन किया गया है पंजाब यूनिवर्सिटी चंडीगढ़। यहाँ देखिए मेंशन किया गया है एमफिल एंड पीएचडी 2021 entrance test to be held on 12/9/2021। यहाँ मेन चीज़ यहाँ दिया गया है 12/9/2021 को इसका जो एंट्रेंस होगा। ठीक है, देन यहाँ कुछ मेंशन किया गया है last date for submission of information on the website generate the bank challan 26/8/2021। इसको आप याद रखिए। बाकी इसका फी देखिए यहाँ मेंशन किया गया है नॉन रिफंडेबल। आप एक बार इसको पे कर दोगे तो दोबारा आपको ये नहीं मिलेगा। जनरल कैटेगरी के लिए कितना है 2175 रुपया। S C S T P W D category के लिए कितना है 1088। इसको आप थोड़ा याद रखिए। आप चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो बीच बीच में जहां आपको इंपॉर्टेंट लगे। देन ये थोड़ा सा इसका जो आंथेम है यूनिवर्सिटी का।
पेज के हिसाब से आप यदि चाहो तो डेट्स देख सकते हो। यहाँ देखिए इंपॉर्टेंट डेट्स यहाँ मेंशन किया गया है। एमफिल एंड पीएचडी का जो प्रोस्पेक्टस है ऑनलाइन एंट्रेंस, ये ऑलरेडी शुरू हो चुका है। रजिस्ट्रेशन कब से? छब्बीस सात से ऑलरेडी शुरू हो चुका है, ठीक है। और इसका लास्ट डेट क्या है? Last date for submission of information on the website to generate the bank challan, ये है छब्बीस आठ दो हज़ार इक्कीस, ठीक है, इसको आप याद रखिए। Then last date for the deposit of fee of any state bank branch, ये है सत्ताईस आठ दो हज़ार इक्कीस। इसका जो पेमेंट फी करने के लिए आपको एक चालान जनरेट करना पड़ेगा और इसका लास्ट डेट है छब्बीस आठ। इसके बाद आपको किसी भी बैंक में, किसी भी स्टेट बैंक में जाकर आप इस अमाउंट को पे कर सकते हो और इसका जो लास्ट डेट है ये है सत्ताईस आठ, ठीक है। Then last date for submission of fee through online mode also, यदि कोई ऑनलाइन में पे करना चाहते हैं उनके लिए जो लास्ट डेट है ये है सत्ताईस आठ दो हज़ार इक्कीस। देन आप देख सकते हो यहाँ मेंशन किया गया यदि आपका जो फोटो है, जो सिग्नेचर है, इसको अपलोड करने का जो लास्ट डेट है ये है तीस आठ दो हज़ार इक्कीस, ठीक है। देन फाइनल जो डेट है जहाँ आपको आपका रोल नंबर मिलेगा और आपका जो एग्जाम सेंटर आपको जो अपीयर होगा ये है आपका आठ नौ दो हज़ार इक्कीस, ठीक है। मीन्स आप जब फाइनल सबमिट कर दोगे उसके बाद आपका रोल जनरेट होगा, रोल नंबर जनरेट होगा और आपका जो एग्जामिनेशन हॉल टिकट जिसको हम बोलते हैं इस प्रकार का एक स्लिप आपका जनरेट होगा, ठीक है। देन यहाँ देखिए मेंशन किया है जो भी पेमेंट कर दिया है मगर उन्होंने फाइनल अप्लाई नहीं किया, यहाँ देखिए मेंशन किया गया है candidates who have not completed their form but have paid their requisite fee can complete their form by paying extra पाँच सौ रुपया देकर आप चाहो तो इसको भी खत्म कर सकते हो। और इसका लास्ट डेट क्या है नौ नौ दो हज़ार इक्कीस, ठीक है। और बाकी आपका एंट्रेंस टेस्ट कब होगा बारह नौ दो हज़ार इक्कीस, इसको आप याद रखिए, ठीक है। देन इसका जो आंसर शीट है ये अपलोड होगा छब्बीस तारीख को। देन सबमिशन ऑफ ऑब्जेक्शन, यदि आपका कुछ ऑब्जेक्शन है आप चाहो तो सबमिट कर सकते हो, ये छब्बीस नौ को होगा। देन यहाँ देख सकते हो uploading the response of the objection, जो भी आपने अपलोड किया था इसका रिस्पॉन्स आपको आ जाएगा एक दस को। Then last date of submission of cross objection यदि किसी के पास है तो आप फिर से इसको अपलोड कर सकते हो, तो इस प्रकार का डेट आप देख सकते हो। Then date of declaration of result आपका होगा आठ तारीख से लेकर तेरह दस दो हज़ार इक्कीस के बीच में, ठीक है। और नीचे देखिए यहाँ मेंशन किया गया है centre of the entrance test आपका होगा सिर्फ चंडीगढ़, तो आपको एंट्रेंस देने के लिए आपको चंडीगढ़ जाना पड़ेगा, ठीक है। देन डेट आप यहाँ देख सकते हो, इसका जो एंट्रेंस टेस्ट होगा ये आपका दो पेपर होगा, paper one paper two. Paper one में आपका ऑब्जेक्टिव टाइप होगा एंड पेपर टू में आपका सब्जेक्टिव टाइप होगा। डेट आपको पता है बारह नौ को होगा और इसके लिए जो टाइमिंग मेंशन किया गया है पेपर वन के लिए दस बजे से लेकर ग्यारह बजे एक घंटे के लिए, देन पेपर टू के लिए ग्यारह बजकर तीस मिनट से लेकर एक बजकर तीस मिनट तक, मतलब दो घंटे के लिए, टोटल तीन घंटा आपका एग्जाम है।
इस रिगार्डिंग कुछ भी यदि क्वेरी है, आप देखिए यहाँ एक नंबर दिया, मीन्स टाइमिंग मेंशन किया गया है। Faculty members are available in the respective departments for the consultation and the guidance of the student from 3 P M to 4 P M. कुछ भी आपका क्वेरी है एडमिशन रिलेटेड तो आप चाहो तो यूनिवर्सिटी के साथ आप कॉन्टैक्ट कर सकते हो 3 बजे से लेकर 4 बजे तक किसी भी वर्किंग डेज में, ठीक है। देन इंपॉर्टेंट नोट्स हम यहाँ देखेंगे, जैसे कि हमने ऑलरेडी बता चुके हैं जनरल के लिए फीस कितना है। देन यहाँ देखिए मेंशन किया जो भी एम्प्लॉयज़ है यूनिवर्सिटी का वो भी चाहे तो यहाँ अप्लाई कर सकता है 50% मार्क्स साथ, यहाँ आप देख सकते हो। देन यहाँ और एक चीज़ मेंशन किया गया नंबर 3 में, only the candidates who have passed और are appearing in the qualifying examination for a particular course can apply for the entrance test. जिन्होंने ऑलरेडी कंप्लीट कर चुका है अपना कोर्स और फाइनल ईयर का जो एग्जाम एक दे रहा है वही कैंडिडेट एलिजिबल है यहाँ अप्लाई करने के लिए। The syllabus of MPhil and PhD entrance examination will be prescribed of master's degree of the equivalent class of the Punjab University. आपका ये जो एग्जाम का जो सिलेबस है, ठीक है, ये आपको कहाँ से मिलेगा? पंजाब यूनिवर्सिटी का जो मास्टर्स डिग्री का कोर्स है वही इसका सिलेबस है, ठीक है, इसको आप थोड़ा याद रखिए। Then special arrangement for the amenities means जो भी फिजिकली हैंडीकैप्ड स्टूडेंट है उनके लिए स्पेशल फैसिलिटी यहाँ दिया जाएगा, उनके लिए होगा तो ऐसा राइटर भी एलोकेट किया जाएगा। बहुत सारे फैसिलिटीज यहाँ दिया गया है, आप चाहो तो इसको देख सकते हो। 20 मिनट्स एक्स्ट्रा दिया जाएगा, बहुत सारी चीज़ यहाँ मेंशन किया गया है। आप यदि इस प्रकार कैंडिडेट हो तो आप यहाँ देख सकते हो। देन यहाँ मेंशन किया गया है कि no separated result card will be issued. तो इसका जो रिजल्ट है ये यूनिवर्सिटी का जो वेबसाइट में पब्लिश कर दिया जाएगा, वहाँ जाकर आप इसको देख सकते हो। देन हम नीचे चलते हैं। देन जनरल इन्फॉर्मेशन आप देख सकते हो यहाँ मेंशन किया गया है। The Punjab University Chandigarh will hold an entrance test of enrolment of PhD and MPhil in the faculties of arts, business management, commerce, design, fine arts, education, engineering, language, law, pharmaceutical science and science. ये सारे के सारे डिपार्टमेंट में आपका एडमिशन हो सकता है। देन यहाँ आप देख सकते हो एक एक करके डिपार्टमेंट, सब्जेक्ट, एमफिल में कितना सीट्स है एंड पीएचडी में कितना सीट्स है। जैसे कि यहाँ फर्स्ट नंबर 1 पे department of ancient Indian history, culture and archaeology, ठीक है, ये सब्जेक्ट क्या है? Ancient Indian history and archaeology. इसमें एमफिल के लिए कितना सीट्स है? 15। पीएचडी के लिए कितना सीट है? 2। ठीक इसी प्रकार डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस सिक्योरिटीज में, डिफेंस स्टडीज में आपका जो टोटल जो एमफिल के लिए सीट है 5, पीएचडी के लिए है 10। इकोनॉमिक्स में एमफिल के लिए है 7, पीएचडी के लिए है 8। तो इस प्रकार का आप सीट देख सकते हो। यहाँ देखिए मेंशन किया गया है डिपार्टमेंट ऑफ इवनिंग स्टडीज़ में इकोनॉमिक्स में एमफिल के लिए कुछ सीट नहीं है, मगर फिर से आपका जो पीएचडी के लिए एक सीट है। ठीक इसी प्रकार institute of development and communication, इसमें जो इकोनॉमिक्स सब्जेक्ट है इसमें एमफिल का कुछ ऑप्शन नहीं है, मगर पीएचडी में 6 सीट्स है। ठीक इसी प्रकार गांधीयन स्टडीज़ में टोटल एमफिल के लिए 10 सीट्स है, पीएचडी के लिए 2 सीट्स है। हिस्ट्री में कुछ सीट नहीं है एमफिल के लिए, देन पीएचडी के लिए 2 सीट्स है।
फिलोसफी में पी एम फिल के लिए पाँच सीट है, पीएचडी के लिए एक सीट है। पुलिस एडमिनिस्ट्रेशन में आपका एम फिल में चार सीट है, पीएचडी के लिए कुछ नहीं है। पॉलिटिकल साइंस में एम फिल के लिए कुछ नहीं है, पीएचडी के लिए एक है। देन पॉलिटिकल साइंस में इस प्रकार का देखिए आप पूरा एक लिस्ट देख सकते हो। आप चाहो तो इसका जो लिंक है मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप चेक कर सकते हो कि आप किस सब्जेक्ट से आप करना चाहते हो और इस सब्जेक्ट का सीट इसमें अवेलेबल है कि नहीं। देखिए एम फिल पीएचडी इस प्रकार करके दिया गया है, एक बहुत बड़ा सा लिस्ट है और इसलिए मैंने मेंशन किया है आपको 700 से भी ज़्यादा सीट्स मिल जाएगा बहुत सारे डिपार्टमेंट में। यहाँ देखिए मेंशन किया गया है एम फिल में सीट्स है कि नहीं और पीएचडी में कितने सीट्स है, सारे के सारे यहाँ मेंशन किया गया है। इस प्रकार का फाइन आर्ट्स डिपार्टमेंट में आप चेक कर सकते हो, इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट में आप चेक कर सकते हो कितने कितने वैकेंसी है। देन आप फार्मास्यूटिकल साइंस में आप देख सकते हो, देन फैकल्टी ऑफ लॉ में आप देख सकते हो। तो इस प्रकार का सारे के सारे डिपार्टमेंट में आप देख सकते हो। यहाँ देखिए एक मेंशन किया गया है, in case of enrolment of MPhil and PhD in the following subject department and chairs subject of the test will be as indicated. Interdisciplinary centre of the Swami Vivekananda studies, department of Guru Nanak Sikh studies, Guru Ravidas chair of the Sant Sahitya studies. इसके लिए जो क्वालिफिकेशन है मास्टर डिग्री में कम से कम 55% होना जरूरी है। इंपॉर्टेंट नोट देखिए यहाँ मेंशन किया गया है, the seats available will be subject to the reservation as per the Punjab University rules and the regulation. तो इसका जो कुछ सीट है ये पंजाब यूनिवर्सिटी के लिए भी रिजर्व रहेगा, क्योंकि ये एक Central University के साथ साथ State University है, क्योंकि दोनों तरफ से इसको पैसा मिलता है, ठीक है। Then procedure for the admission to the MPhil and PhD program. तो जैसे कि हमने बताया पहले आपका जो रिटन टेस्ट होगा, इसके बाद आपका इंटरव्यू होगा। और यहाँ देखिए मेंशन किया रिजर्वेशन एमफिल प्रोग्राम में कितने कितने रिजर्वेशन होगा यहाँ मेंशन किया गया है। Then eligibility criteria for admission to MPhil program. तो एमफिल प्रोग्राम के लिए कम से कम आपका एटलीस्ट 55% होना जरूरी है मास्टर्स डिग्री में। पीएचडी के लिए भी वही सेम है। एंड इसका जो रिलैक्सेशन जैसे होता है रिजर्व कैटेगरी के लिए 5% का रिलैक्सेशन यहाँ बोथ केस में एमफिल एंड पीएचडी के लिए भी सेम रहेगा। Then eligibility for the test in the faculty of pharmaceutical science. Pharmaceutical science में आप यहाँ देख सकते हो बैचलर ऑफ फार्मेसी और मास्टर ऑफ फार्मेसी होना चाहिए। बाकी आप यहाँ देख सकते हो मास्टर डिग्री में क्या क्या सब्जेक्ट यहाँ मेंशन किया गया है, आप चाहो तो देख सकते हो। देन यहाँ मेंशन किया गया है eligibility for the testing in the faculty of arts, education, language science, then design and fine art, law and engineering. जैसे कि मैंने बोला था 55% होना चाहिए, ये सारे के सारे सेम है, आप थोड़ा इसको देख लेना। गांधीयन स्टडीज में क्या है, देन पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन में क्या मेंशन किया गया है, डिफेंस स्टडीज में क्या है, तो आप देख सकते हो। Eligible for women studies, eligibility Swami Vivekananda studies, लगभग सारे के सारे वही सेम है, अपने अपने सब्जेक्ट में 55% रखना जरूरी है।
ठीक है, आप चाहो तो देख सकते हो। Eligible for test for the faculty of business management. Business management में वही चीज़ मेंशन किया गया है, आपका कम से कम मास्टर्स डिग्री में 55% होना चाहिए। ठीक है, इसके साथ साथ यदि कोई कॉमर्स और मैनेजमेंट में मास्टर डिग्री किया है वो भी एलिजिबल है। इसके साथ साथ यदि कोई economics, mathematics, statistics, sociology, then psychology, public administration, operation research, social work, engineering and law में मास्टर डिग्री किया है तो वो भी एलिजिबल है। ठीक इसी प्रकार कोई आ, मास्टर्स डिग्री कंप्लीट करने के बाद यदि उसके पास पाँच साल का एक्सपीरियंस है किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में एडमिनिस्ट्रेटिव या बिजनेस रिलेटेड, तो वो भी यहाँ अप्लाई कर सकता है। देन सारे के सारे सेम चीज़ यहाँ मेंशन किया गया है, आप चाहो तो इसको भी आप थोड़ा देख सकते हो। Then exemption from the entrance test for enrolment to MPhil and PhD, ये इंपॉर्टेंट है, आप यहाँ देख सकते हो, यहाँ मेंशन किया गया है। Punjab University shall admit MPhil PhD student through entrance test conducted by the level of university. However, exemption from the entrance test will be given to those who have already cleared any of the national test like UGC, CSIR, NET, including JRF, SLET, GATE or any other prestigious test for national level scholarship, fellowship conducted at least all India level. ठीक है, आप यहाँ देख सकते हो। तो जिन्होंने भी इस प्रकार का टेस्ट दिया है और इसके पास मार्कशीट है आपके पास, तो उनके लिए ये एग्जाम्प्टेड होगा। ठीक है, इसके बाद मेंशन किया गया है behalf of the national institution, for example GPAT and JEST district awarded of fellowship for pursuing PhD and working uh, permanent teachers of the Punjab University and affiliated college are also exempted from the entrance test. तो जिन्होंने भी पंजाब यूनिवर्सिटी में आप कोई टीचर है या एफिलिएटेड कॉलेज से टीचर है उनको भी एग्जाम्प्ट मिलेगा यहाँ। देन वैलिडिटी, गेट जीपैट का आपको तो पता है, परंतु पंजाब यूनिवर्सिटी का जो आप जो एंट्रेंस टेस्ट दोगे इसका जो वैलिडिटी है ये तीन साल तक रहेगा। आप ये 2021 में दे रहे हो, मतलब ये 2025 26 तक इसका वैलिडिटी रहेगा। ठीक है, then scheme of test, test आपका जो होगा यहाँ देखिए मेंशन किया गया है, the medium of examination shall be on English only, ये सिर्फ इंग्लिश में ही होगा, except the test for the language, language को छोड़कर बाकी सारे के सारे जो एग्जाम है ये आपका इंग्लिश में होगा। इसके अलावा test for the public administration, sociology, social work, public administration and music will be sorry police administration and music will be conducted in the medium of English, Hindi and Punjabi. ये सारे के सारे जो सब्जेक्ट दिया गया है इस सब्जेक्ट से यदि कोई पीएचडी या एमफिल करना चाहते हो इनका जो एंट्रेंस होगा ये इंग्लिश, हिंदी एंड पंजाबी में होगा। ठीक है, the test shall consist of two two papers, जैसे कि मैंने बताया पेपर वन, पेपर टू।
पेपर वन का जो ड्यूरेशन है ये आपका ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन होगा, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन। इसका ड्यूरेशन होगा वन आवर का, मैक्सिमम मार्क्स है पचास मार्क, ठीक है। और आपको कितना क्वेश्चन यहाँ मिलेगा, टोटल पचास क्वेश्चन मिलेगा। Then question to be attempt आपको पचास, पचास से पचास क्वेश्चन आपको अटेंड करना पड़ेगा, ठीक है। और इसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं है, यहाँ मेंशन किया गया है नेगेटिव मार्किंग नहीं है। मगर इसमें देखिए एक चीज़ मेंशन किया गया है, there will be twenty five question in the research methodology. Total आपका होगा कितना, पचास क्वेश्चन। पचास क्वेश्चन में पच्चीस क्वेश्चन होगा आपका रिसर्च मेथोडोलॉजी, बाकी ट्वेंटी फाइव जो क्वेश्चन है ये होगा आपका सब्जेक्ट रिलेटेड, मगर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, ठीक है। पच्चीस आप क्वेश्चन रिसर्च मेथोडोलॉजी, पच्चीस क्वेश्चन आपका सब्जेक्टिव, ये सारे के सारे जो होगा आपका पेपर वन में। देन पेपर टू में क्या होगा, पेपर टू में आपका होगा सब्जेक्टिव एंड डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चंस। ये इसका जो ड्यूरेशन है ये दो घंटे का होगा। टोटल जो मार्क्स है पचास मार्क्स है। इसमें आपका जो क्वेश्चन आएगा टोटल आठ क्वेश्चन आएगा, इसमें पांच आपको आंसर देना है, ठीक है। हर क्वेश्चन का जो मार्क है ये टेन मार्क्स है, ये डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन है, ठीक है। और यहाँ चीज एक मेंशन किया गया है, there will be four question on the research methodology part one and four question on subject specialization, तो चार चार करके ऐसा रहेगा, ठीक है। Then use of the calculator आपको पेपर टू में अलाउ किया जाएगा, मगर पेपर वन में अलाउ नहीं किया जाएगा। बाकी इसका रिजल्ट के बारे में यहाँ मेंशन किया गया है, यदि आप पेपर वन में फोर्टी परसेंट से ज़्यादा स्कोर करते हो, या जो S C S T B C जो रिजर्व कैटेगरी से है, ये स्टूडेंट यदि थर्टी फाइव परसेंट से ज़्यादा स्कोर करता है तभी आपका जो सेकंड पेपर है इसको इवेल्युएट किया जाएगा, नहीं तो इवेल्युएट नहीं किया जाएगा, ठीक है। मगर दोनों को मिला करके पेपर वन पेपर टू को मिला करके आपको कम से कम फिफ्टी परसेंट रखना जरूरी है, ठीक है। बाकी हम नीचे चलते हैं। बाकी इसके बाद लिखा गया है जो भी स्टूडेंट एग्जाम दिया है, मीन्स रिटन टेस्ट दिया है और नहीं दिया है, exempted category, NET GATE other जो नेशनल लेवल का कोई एंट्रेंस क्वालिफाई करके आया है, दोनों स्टूडेंट को यहाँ सारे के सारे स्टूडेंट को यहाँ इंटरव्यू में बैठना मैंडेटरी है, ठीक है। देन यहाँ मेंशन किया गया फेलोशिप के बारे में, a few university fellowships are available for the PhD research, कुछ फेलोशिप अवेलेबल है। If successful candidates wish to be considered for the university fellowship they should report to the their respective department. तो आपको जो डिपार्टमेंट के साथ आपको कॉन्टैक्ट करना पड़ेगा, तो आपको वहाँ फेलोशिप मिल जाएगा। Then enrolment to PhD आप चाहो तो इसको पढ़ सकते हो। Then important note, any modification यदि आप चाहते हो अपलोड लेटर ऑन आप कर सकते हो। देन जनरल रूल्स हमने ऑलरेडी ये सारे के सारे जो चीज़ है हमने ऑलरेडी देख चुके हैं। और यदि आप आपका जो एंट्रेंस टेस्ट का जो बुकलेट है आप यदि उसको वेरीफाई करना चाहते हो फिजिकली, आप यदि देखना चाहते हो, यहाँ मेंशन किया गया है if a candidate wishes to verify his her result he or she will be provided a photocopy of his her answer sheet on payment of दस हज़ार रुपया आपको देना पड़ेगा within ten days after the declaration of entrance result. आप यदि देखना चाहते हो तो आप दस हज़ार रुपया देकर आप इसको देख सकते हो, ठीक है। बाकी ये सब सारे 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 चीज़ मेंशन किया गया है, बाकी इतना कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है।
और बाकी आपका कुछ भी क्वेरी है, यहाँ देखिए सारे के सारे नंबर दिया गया है, आप चाहो तो यहाँ कॉन्टैक्ट कर सकते हो। देन यहाँ अनेक्सचर में मेंशन किया है the faculty of business management and commerce, जो भी आप बिजनेस मैनेजमेंट एंड कॉमर्स में आप एंट्रेंस देना चाहते हो, इसके लिए यहाँ छोटा सा चीज़ मेंशन किया गया है। जो पेपर वन में रिसर्च मेथोडोलॉजी में ये तो कंपलसरी है, मगर जो सब्जेक्ट है जैसे कि किसी का अकाउंटिंग कोई लेना चाहता है, कोई ह्यूमन रिसोर्स लेना चाहता है, कोई मार्केटिंग लेना चाहता है, तो इनके लिए ये एक छोटा सा सिलेबस आप चाहो तो यहाँ देख सकते हो, ठीक है। और आप अपने हिसाब से सब्जेक्ट भी चूज कर सकते हो। तो ये था इसका डिटेल्स। और बाकी जो भी आप इंटरेस्टेड हो, आप जितना जल्दी हो सके आप यहाँ अप्लाई कर लीजिए। तो ये भी एक अच्छा अपॉर्चुनिटी है, जहाँ पीएचडी में आपको 700 से भी ज़्यादा सीट्स मिल जाएगा और एमफिल में आपको 122 से भी ज़्यादा सीट मिल जाएगा। तो ये था डिटेल्स। इसका जो लिंक है मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से जाकर आप इसको आप डाउनलोड करके भी देख सकते हो। और जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लीजिए। फ्यूचर में जो भी Notification आएगा आपको सबसे पहले मिल जाएगा। So thank you, all the best.